Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए इस वाले थलपोस का फाइनल लुक। ठीक है, पूरा हमने इसको बना करके कंप्लीट कर लिया है। देख सकते हैं आप लोग, झालरें भी बना करके कंप्लीट कर दी है हमने। ठीक है, तो देख सकते हैं, ये देखिए कितना प्यारा ये बनके कंप्लीट हुआ है। ग्रीन कलर की झालरें हमने चारों साइड से लगा लिया। देखिए हर तरीके से यहाँ पे हमने ग्रीन कलर की झालरों को लगाया है, एक एक स्किप किया है यहाँ पे, जहाँ पे हम वाइट कलर स्टिच करेंगे। ठीक है, फिलहाल हमारे पास वाइट कलर कम है, अभी उतना ज़्यादा है नहीं, तो बाद में जब हम मंगाएंगे मार्केट से तब यहाँ पे हम।
करेंगे, ठीक है। वाइट कलर
और हरा देखिए पूरा हो गया है, जितना वाइट हमने यहाँ पे लगाया है, थोड़ा सा और बचा हुआ है जो आपके साथ शेयर करना है कि किस तरीके से हम इसको स्टिच कर रहे हैं वाइट और ग्रीन के साथ में। देख सकते हैं वाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन कितना प्यारा लग रहा है। ठीक है, तो कुछ ग्रीन कलर भी बचे हुए हैं जो हमने कट करके रखे हुए हैं पहले से, तो यहाँ पे हम ग्रीन कलर भी आपको स्टिच करके दिखाएंगे इस जगह पे, और फिर वाइट कलर जो स्टिच करने हैं वो भी स्टिच करके दिखाएंगे। ठीक है, तो देखिए एक एक का स्किप किया हुआ है, एक ग्रीन के बाद एक स्किप है। ये देखिए एक ग्रीन बनाया, उसके बाद वन स्किप किया, फिर ग्रीन लगा लिया, फिर यहाँ पे बीच में हम व्हाइट लगाएंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स बने रहिए वीडियो के एंड तक, और चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो। देख लेते हैं किस तरीके से हम झालरों को स्टिच करने वाले हैं। ठीक है, इस तरीके से व्हाइट कलर स्टिच किया है।
ये हमने
ठीक है, चलिए फिर देख लेते हैं किस तरीके से हम और स्टिच करेंगे। देखिए व्हाइट कलर हम स्टिच कर रहे थे, ग्रीन पूरा स्टिच हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से व्हाइट हमने कट किया, इसमें हम इसका देखिए इस तरीके से हाफ हाफ कर लेंगे। ठीक है, इतना जितना आपको स्टिच करना हो ले लीजिएगा, इसका आप हाफ ही कर सकते हैं, दो एक में हाफ निकाल लीजिए, इतना इतना रखेंगे धागा फिर भी अच्छा लगेगा। ठीक है, ये इस टाइप में। तो अभी इसको हम फिलहाल इस तरीके से साइड करते हैं और धागों को इस तरीके से देखिए हाफ हाफ कर लेते हैं। देखिए ठीक है, इसी तरीके से ग्रीन वाले को भी कट करना है जिस तरीके से हम वाइट वाला बता रहे हैं, क्योंकि हमने वाइट अभी फ़िलहाल कट किया है, थोड़ा सा था हमारे पास वूल, और ग्रीन तो पूरा हमने कवर कर लिया है उसको। ठीक है, तो इसी तरीके से कट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए थ्रेड यहाँ पे पूरा यहाँ पे इस तरीके से है। ठीक है, अब इसी को हम कट करेंगे।
देखिए,
ठीक है ना, इसके बराबर ही कट करना है। देखिए छोटा बड़ा मत करिएगा, इस तरीके से थ्रेड को लेंगे और देख लेंगे इस तरीके से नाप करके, और जितना होगा उतना हम यहाँ पे देखिए इतना लंबा है ना, ये इस तरीके से इतना लंबा यहाँ पे कट करेंगे। देखिए ठीक है, अब कट करने के बाद ये देखिए इसमें आप थ्री पार्ट्स कर सकते हैं और टू पार्ट्स भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए ठीक है, इस तरीके से ज़्यादा पफी रखना है तो ज़्यादा कर लीजिए, थोड़ा सा कम करना है तो इस तरीके से छांट लीजिए इसमें से। और इस तरीके से देखिए काफ़ी पतला लग रहा है ये वाला, तो यहाँ पे हम थोड़ा और थ्रेड रख लेंगे, मतलब कि सारा एक बार इस तरीके से देखिए हमें वूल को कट करना है लंबा लंबा।
और बराबर।
और इसको स्टिच करने के लिए फ्रेंड्स देखिए वाइट कलर का ही थ्रेड लेंगे। ठीक है, और यहाँ पे देखिए धागे को रख करके इस तरीके से नॉट लगाएंगे इस टाइप में। ठीक है, तो फ्रेंड्स देख रहे हैं ये देखिए इस तरीके से हमने इसको स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरीके से इतने हमने बना लिए हैं, फोर बनाए हैं ना। फिर देखिए नेक्स्ट इसी तरीके से इसे भी बना लेंगे। ठीक है, देखिए इसी तरीके से नॉट लगा करके स्टिच करते जाएंगे, इस तरीके से हाफ कर लेंगे। देखिए एक बराबर करते हुए इस तरीके से नॉट लगाएंगे। ठीक है, अब चलिए फिर हम देख लेते हैं झालरों में इसको कैसे स्टिच करेंगे, ये भी शेयर करते हैं आपके साथ। देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स, अब धागे को यहाँ पे हम कट कर देंगे। ठीक है, ये देखिए धागे को यहाँ पे कट करेंगे और सेम हम सब इस तरीके से बना लेंगे। अभी इसको हम साइड करते हैं क्योंकि अभी हम बाद में इसको नॉट लगा के स्टिच करेंगे। पहले आपको हम इसको दिखा देते हैं। देखिए अभी जितना भी ग्रीन कलर के बीच में जो स्पेस खाली बाद यहाँ पे स्पेस खाली है, इस तरीके से थ्रेड को पकड़ेंगे और एक इस साइड से, ठीक है।
लोग वाइट के लिए देख रहे हैं।
अब बाद में हम इसकी छटाई करेंगे, फिलहाल हम यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। देखिए एक यहाँ पे लगाना है और एक और नॉट लगा लेंगे, ठीक है। Two three four five six जितना आप नॉट लगाना चाहें लगा लीजिएगा। देखिए फिर नेक्स्ट वाइट से ही फिर से हमें स्टिच करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे देख लेते हैं, ये है वाइट कलर का थ्रेड और यहाँ पे फिर हम इसको वाइट का स्टिच कर देंगे, ठीक है। तो बहुत ही इजी है, इस तरीके से आप लगा सकते हैं सारे, ठीक है, सारी झालरें। देखिए लॉन्ग रखी हमने, इस तरीके से खुली खुली आती है ना तो बहुत जैसे घनी घनी सी दिखती हैं इस टाइप में। हम यहाँ पे इस टाइप की झालर नहीं लगा रहे हैं कि यहाँ पे हमने यहाँ पे नॉट लगा करके इस तरीके से देखिए एक झालर यूँ बनती है कि हमने इसको इस तरीके से करके यहाँ पे नॉट लगा के बांध देनी है, ठीक है। इस तरीके से भी बनती है। और एक झालर बनती है जिसका हम जैसे कि हमने इसको हाफ किया, इसके अंदर डाल दिया, ठीक है, ऐसे डाला और यहाँ पे हमने नॉट लगा देना है, इस तरीके से यहाँ पे बांध देना है, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो जाती हैं और ये वाली पूरी फैल जाती हैं, तो फैली हुई अच्छी लगती हैं, थोड़ी सी पता नहीं चलता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम पूरी झालरों को बना करके कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से जितनी थ्रेड्स है ना सारा हम देखिए देख लेंगे इस तरीके से और नॉट लगा लगा के झालरों को बना करके कंप्लीट करेंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे लेंगे फिर से खाली है वाइट वाला, यहाँ पे देखिए फिर वाइट वाला स्टिच करेंगे।
हम यहाँ पे।
सेम ग्रीन वाला इसी तरीके से स्टिच करिएगा, जरा सा भी अलग नहीं है। जिस तरीके से वाइट वाला स्टिच करेंगे ना सेम वही प्रोसेस है ग्रीन वाले को स्टिच करने का। तो जिस तरीके से वाइट करने उसी तरीके से आप ग्रीन वाला भी स्टिच कर लीजिएगा। देखिए जितनी झालरें हैं उतनी हम स्टिच कर लेते हैं, ठीक है। और बाकी आपको हम थोड़ा सा और स्टिच करके दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो ये हमारा थालपोस का डिज़ाइन पूरा कंप्लीट हो गया है। इसकी झालरें हमने पूरी बना ली हैं, थोड़ी सी बाकी रह गई वो हम फिर फ़िलहाल कंप्लीट करके इसको हम जिसको देना है उसे दे देंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से देखिए पूरी ये हमारी बनके कंप्लीट हो गई हैं। ये देखिए फिर से यहाँ पे जो नॉट लगाना है ये देखिए इस तरीके से, और फिर यहाँ पे यहाँ पे फिर स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ पे फिर से स्टिच कर लेंगे, देखिए, है ना। तो बहुत इजी है इसको स्टिच करना। अब आप देखिए इसका वन साइड का ये देखिए, बाकी जितना हमने अभी इनकम्प्लीट है वो साइड है। और ये देखिए ग्रीन और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन कितना प्यारा लग रहा है, ठीक है। तो थोड़ी सी झालरें और जो ये हमने वूल कट करके रखा हुआ है ना फ्रेंड्स, इसको अभी हम स्टिच कर लेते हैं, फिर आपके साथ शेयर करते हैं, ठीक है, क्योंकि वरना फिर खुलने का इसका डर रहेगा।
तो फ्रेंड्स
देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए हमने पूरा थालपोस की डिज़ाइन ये कंप्लीट कर ली है, ठीक है। देख सकते हैं पूरी झालर हमने ये बना करके कंप्लीट कर ली, थोड़ी सी रह गई है वन साइड की, जिसके लिए वाइट वूल कम पड़ रहा है। ग्रीन से तो हमने पूरा कवर कर ही लिया है। देखिए वन साइड एक देखिए आपको दिखा दें, ये वन साइड है और ये टू साइड, बस इतना ही में वाइट हमें लगाना है। बाकी देखिए इसके इतने वाले सारे जितने पार्ट्स दिख रहे होंगे आपको, सब में हमने यहाँ पे वाइट कलर का थ्रेड ये देखिए यूज़ कर लिया है। और झालरें कितनी प्यारी लग रही हैं, ठीक है। टू रो में हमने इसको बना करके इस टाइप में कंप्लीट किया। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है थालपोस की डिज़ाइन फ्रेंड्स। तो ये फाइनली इसका लुक देख सकते हैं आप लोग, ये कंप्लीट होके तैयार कर दिया हमने इसको, कंप्लीट हो गया एकदम, ठीक है। अब बताइए आप लोग कमेंट करके कि थालपोस की डिज़ाइन कैसी लगी और कौन सा प्यारा लग रहा है, वाइट और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन या फिर केवल ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन, जो अच्छा लगे वो आप लोग कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही शेयर करना था आपके साथ, ठीक है। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट तो ज़रूर चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी।
होंगे। करिएगा।
तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नया वीडियो में कुछ नया लेकर। Thank you and thanks for watching. और फ्रेंड्स देख सकते हैं जितने जो एक्स्ट्रा थ्रेड्स होंगे ना इन सबकी, जैसे ये है यहाँ पे देखिए सबकी छटाई कर देंगे, ठीक है। देखिए जैसे है ना सब कट कर दीजिएगा आप, फिलहाल हमने कट नहीं किया है। ये इस तरीके से सारा कुछ हम बता दे रहे हैं आपको, इस तरीके से पूरा बराबर करके छटाई कर लीजिएगा। एंड इसका फाइनल लुक आप देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। तो तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching, bye.